Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 7.4 से क्वेश्चन नंबर 7 करेंगे। Let A four two, B six five and C one four be the vertices of a triangle ABC. कोई ट्रायंगल ABC है, उसका ए वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स 4 2 हैं, बी वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स 6 5 हैं और सी वर्टेक्स के कोऑर्डिनेट्स 1 4 हैं। क्वेश्चन नंबर पार्ट 1 जो है इसमें वो पूछा है आपसे, the median from A meets B C at D. इसी फिगर के अंदर कोई मीडियन है जो कि ए से बनाया जा रहा है और वो BC को मीट करता है डी के ऊपर, तो ये मेरी BC लाइन है नीचे, तो यहाँ पे ये डी मीट करेगा। Find the coordinates of the point D. तो डी के आपको कोऑर्डिनेट्स बताने हैं। अब क्योंकि ये एक मीडियन है तो जो मीडियन होता है वो सामने वाली लाइन को दो इक्वल पार्ट्स में बांट देता है, यानी ये जो डी है ना, ये BC का मिड पॉइंट हो गया। तो मैं सिंपली मिड पॉइंट का फॉर्मूला लगा के डी के कोऑर्डिनेट्स में निकाल दूँगा। तो यही हम यहाँ पे करेंगे। तो coordinates of, coordinates of D ये हो जाएगा बराबर मिड पॉइंट ऑफ BC। अब मिड पॉइंट का फॉर्मूला होता है x1 plus x2 upon में two comma y one plus y two upon में 2। ये लगाने से मुझे x और y मिल जाएँगे d के लिए। चलिए इसमें वैल्यू भरते हैं। देखिए मैं b को पहले ले रहा हूं और c को बाद में, तो जो b के कोऑर्डिनेट्स हैं ये हो गए यहाँ पे मेरे x1 और y1, और जो c के कोऑर्डिनेट्स हैं ये हो गए हैं x2 और y2। अब यहाँ से x1 6 है और x2 1 है, तो मैं six plus, six plus x two है मेरा 1 अपॉन में 2। आगे बढ़ते हैं, y1 प्लस y2, तो y1 यहाँ पे 5 है और y2 यहाँ पे 4 है, तो six plus sorry y one यहाँ पे 5 है और y2 4 है, तो 5 प्लस 4 मुझे लेना है, तो 5 प्लस 4 हो गया अपॉन में 2। फर्दर इसे मैं सिंप्लीफाई करता हूँ तो 6 प्लस 1 हो गया है 7 और ये बाय 2, यहाँ पे 5 प्लस 4 9 हो गया बाय 2, और इसे सिंप्लीफाई कर लेता हूँ, एग्जैक्टली वैल्यू आ जाएगी। इसको डिवाइड करेंगे तो 3.5 आ गया और इसे डिवाइड करेंगे तो ये 4.5 आ गया। तो ये मेरे डी के कोऑर्डिनेट्स आ गए हैं। मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, ये जो डी है ये 3.5 है सॉरी डी के कोऑर्डिनेट्स है ना, तो ब्रैकेट में 3.5 ये x का पार्ट हो गया इसका x axis पे, और ये 4.5 y axis पे हो गया। ये फर्स्ट पार्ट हो गया, बड़ा सिंपल सा था। इसी का सेकंड पार्ट देखिए। सेकंड पार्ट में कहा है आपसे find the coordinates of the point P on AD. AD कोई लाइन है, पहले मैं एडी ही बना लेता हूं फिगर के अंदर, ट्रायंगल मैंने ऑलरेडी बना रखा है, ये मेरी एडी है और डी के कोऑर्डिनेट्स मैंने अभी अभी निकाले, उन्हें मैं लिख लेता हूं यहां पे, वो है 3.5 और 4.5। अब क्वेश्चन को देखिए, find the coordinates of the point P on AD. AD के ऊपर कोई पॉइंट P है, उसके कोऑर्डिनेट्स आपको निकालने हैं such that AP ratio PD is equal to two is to one, यानी A से P तक का जो हिस्सा है ना वो दो पार्ट हैं और P से D जो है वो एक पार्ट है, तो ये रेशियो दे रखी है। तो मैं देखता हूं A से P, तो ये थोड़ा बड़ा लेना है क्योंकि दो पार्ट है, तो A से मैं यहां P ले लेता हूं, तो ये दो पार्ट हो गए। और P से D, P से D ये थोड़ा छोटा पार्ट हो गया, ये इसका वन पार्ट हो गया। अब मुझे इस पॉइंट P के ही कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं। अब देखिए ये सेक्शन फॉर्मूला बन गया, ये जो आपको रेशियो दे रखी है ये तो हो गई है इसके अंदर आपकी m1 और m2। अब क्योंकि मैं निकालूंगा AD, AD को लेके करूंगा ना मैं, तो A से D की तरफ ये जो पहला पार्ट है ये मेरा हो गया m1 और इस 1 को मैं मान लूंगा m2, और लाइन जो लाइन के एंड पॉइंट्स हैं ये मेरे ऑलरेडी गिवन है, तो यहां पे सेक्शन फॉर्मूला लगाएंगे, m1 m2 का यूज करेंगे और P के कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे। चलिए इसके निकाल लेते हैं। तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ P, पहले सेक्शन फॉर्मूला मैं लिख देता हूं, आसान तरीके से इसका पैटर्न है उसे आप ध्यान से देखना किस तरह से इसको डायरेक्ट लिख देते हैं। देखिए जो m1 m2 है ना, ये ऊपर आप ऐसे लिख दें m1 plus m2, थोड़ा स्पेस देना इनके बीच में, और नीचे m1 plus m2 आपस में चिपका के लिख सकते हैं, कॉमा m1 plus m2, नीचे m1 plus m2। अभी ऊपर ये जो m1 और m2 है ना, इनके साथ में मुझे यहां पे, क्योंकि ये x के एक्सिस के निकलेंगे, ये y axis का निकलेगा, तो यहां पे x की चीजें मुझे लिखनी है, तो m1 के साथ लिखूंगा मैं x2 और m2 के साथ लिखूंगा x1। उल्टा होता है, 1 वाले के साथ 2, 2 वाले के साथ 1। सेम यहां पे भी ऐसे ही करना है, यहां पे लिखेंगे y2 और यहां पे लिखेंगे y1। और वैल्यूज पुट कर देते हैं। पहले मैं रेशियोज को लिख देता हूं, m1 m2, m1 m2 है 2 प्लस वन, तो 2 प्लस वन लिख दिया। यहां पे भी मैं 2 प्लस वन लिख देता हूं, ऐसे यहां पे कर देता हूं 2 प्लस वन और यहां पे 2 प्लस वन। अब 2 के साथ में मुझे जो प्रोडक्ट करना है वो x2 का करना है, क्योंकि मैं ए और डी ले रहा हूं तो ये जो फोर और टू है ये तो मेरे हो गए हैं एक्स वन और वाई वन, और डी वाले कोऑर्डिनेट्स को मैं एक्स टू और वाई टू ले लेता हूं। तो एक्स टू मुझे भरना है, यहां एक्स टू की जगह पे मुझे थ्री पॉइंट फाइव लेना है, और यहां पे एक्स वन भरना है तो फोर लेना है। अब y पे चलते हैं, यहां पे वाई टू भरना है तो वाई टू की जगह फोर पॉइंट फाइव ले लूंगा मैं, ये इसके प्रोडक्ट में है, और वाई वन की जगह मैं टू भर लूंगा। बस आप सिंपली इसको आपको सॉल्व करना है और आपके P के कोऑर्डिनेट्स आ जाएंगे। 3.5 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 7 आएगा, 1 और 4 का प्रोडक्ट करेंगे तो 4 आएगा, और नीचे टू प्लस वन ये 3 आ गया। फर्दर सॉल्व करते हैं आगे, तो 4.5 का 2 से प्रोडक्ट करेंगे तो 9 आएगा, और टू वन ज़ा टू आ गया, और नीचे आ गया टू प्लस वन थ्री। और सिंप्लीफाई करते हैं आगे तो सेवन प्लस फोर इलेवन हो गया और नीचे थ्री आ गया, यहाँ नाइन और टू मिलके इलेवन हो गया और ये थ्री आ गया। तो ये मेरे पी के कोऑर्डिनेट्स आ गए हैं। इसके बाद थर्ड पार्ट देखिए, ये चीज़ मैं पहले यहाँ पे लिख लेता हूँ, ये जो मैंने मेन फिगर बना रखी है ना शुरू में, क्योंकि सारी चीज़ आपको यहीं से दिखानी है। मैं यहाँ पे ये डी भी बना लेता हूँ और इसके बाद इसी के ऊपर ये पॉइंट पी है, और इस पी के जो कोऑर्डिनेट्स आए हैं वो इलेवन थ्री और इलेवन थ्री ही आए हैं। तो P के कोऑर्डिनेट्स मैं ऐसे लिख लेता हूँ eleven by three, eleven by three. अभी इसके थर्ड पार्ट पे चलते हैं। थर्ड पार्ट के अंदर क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, find the coordinates of point Q and R. Figure पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे इसके लिए फिगर है ये। Find the coordinates of points Q and R on medians BE and CF. इसी फिगर के अंदर आपको एक बीई मीडियन बनाना है और एक सीई मीडियन बनाना है, एक बीई और एक सीएफ बनाना है रेस्पेक्टिवली, और उनके ऊपर जो पॉइंट्स है ना, बीई के ऊपर पॉइंट होगा क्यू। जैसे मैंने यहां पे बीई बना दिया, ये मीडियन है ये, इसके ऊपर एक पॉइंट क्यू है respectively, such that B Q ratio Q E, जो बी क्यू और क्यू ई का रेशियो है ना वो टू इज टू वन का है, यानी यहां से यहां तक ये टू पार्ट है और क्यू से लेके ये ई तक वन पार्ट है। एंड सी आर और आर एफ, अब ये सी आर और आर एफ है ना सेकंड फिगर के लिए, ये R point C F median के लिए। जब मैं सेकंड पार्ट में इस क्वेश्चन को करूंगा तो सी से लेके एफ तक एक मीडियन बनाऊंगा और वहां पे सी आर की लंबाई और आर एफ की लंबाई का जो रेशियो वो टू इज टू वन होगा। तो इसे हम बाद में देखेंगे, पहले हम ये वाला पार्ट करेंगे। हम पहले लेंगे क्यू को, क्यू पॉइंट है बीई मीडियन के ऊपर और इनके बीच का जो रेशियो वो ये दे रखा है आपको B Q Q E two is to one. तो मैंने बी से एक मीडियन बना लिया है BE, ये AC के ऊपर है। यहाँ पे BQ और QE इसका रेशियो दे रखा है टू इज टू वन। अब आपसे पूछा है find the coordinates of point Q, तो ये जो Q point है ना, इसी के कोऑर्डिनेट्स आपको निकालने हैं। अब एग्जैक्टली जैसे आपने पीछे फर्स्ट और सेकंड पार्ट किया ना, उसी का इसके अंदर आपको यूज करना है। देखिए Q देखिए आपका आ रहा है लाइन के बीच में, क्योंकि ये लाइन के बीच में आ रहा है तो मुझे लाइन के ये जो एंड पॉइंट्स है ना, इनके कोऑर्डिनेट्स पता होने चाहिए। रेशियो मुझे पता है टू इज टू वन है। अगर एंड पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स मुझे पता होंगे तो मैं यहाँ सेक्शन फॉर्मूला लगा दूंगा। सेक्शन फॉर्मूला लगाते ही मुझे Q के कोऑर्डिनेट्स पता चल जाएंगे। अब यहाँ B के कोऑर्डिनेट्स तो मुझे पता है, लेकिन ये जो E है ना, इसके कोऑर्डिनेट्स मुझे पता नहीं है। लेकिन मुझे ये पता है कि BE एक मीडियन है AC के ऊपर। जब ये AC के ऊपर मीडियन है तो ये AC का मिड पॉइंट हो गया, यानी E जो है AC का मिड पॉइंट हो गया। तो इसके अंदर मैं मिड पॉइंट का फॉर्मूला लगा के E के कोऑर्डिनेट्स निकाल सकता हूं। तो सबसे पहले मैं यही करूंगा। तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ E ये बराबर होगा मेरा mid point of AC। AC का फॉर्मूला, मिड पॉइंट का फॉर्मूला मैं लिख लेता हूं पहले, ये आपको पता भी चल गया होगा, x1 x2 upon में 2 और y1 y2 upon में 2। वैल्यू भर देते हैं, तो वैल्यू इसके अंदर अब मैं A और C ले रहा हूं ना, तो A वाली चीजों को मैं x1 और y1 ले लूंगा और C वाले कोऑर्डिनेट्स को मैं x2 और y2 ले लूंगा। इसके हिसाब से मैं यहां पे पुट करूंगा। तो 4 और 1, 4 प्लस वन अपॉन में 2। y वाले देखते हैं तो 2 plus four, two plus four by two. Further solve करते हैं तो 4 और 1 5 हो गया, 5 अपॉन टू हो गया, ये 5 बाय टू हो गया और यहाँ पे 6 बाय टू हो गया। फर्दर इसे मैं सॉल्व कर देता हूँ तो ये जो वैल्यू आएगी इसका हाफ कर देंगे तो 2.5 आ जाएगा, यहाँ इसका हाफ कर देंगे तो ये 3 आ जाएगा। तो ये तो आ गए मेरे कोऑर्डिनेट्स ऑफ ई। मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पे क्योंकि आगे भी इनका यूज होना है। कोऑर्डिनेट्स ऑफ ई आ गए हैं 2.5 और 3। तो पहले तो ये करना है आपको। अभी आपको निकालने हैं Q के कोऑर्डिनेट्स, तो इसमें सेक्शन फॉर्मूला लग जाएगा। अब यहाँ पे Q के कोऑर्डिनेट्स हम निकालेंगे, तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ Q अब सेक्शन फॉर्मूला मैं एक बार फिर से लिख देता हूं, m one plus m two upon में m one plus m two, ये तो है मेरा x के लिए, m one plus m two upon में m one plus m two, ये मेरा y के लिए। अभी मैंने आपको बताया कि m1 के साथ में आप लगा दें x2 और m2 के साथ लगा दें x1। यहां पे ये y के लिए तो m1 के साथ लगा दें y2 और m2 के साथ लगा दें y1। अब वैल्यू पुट करते हैं यहां से। पहले मैं रेशियोज को लिख लेता हूं, मुझे आसान लगता है ऐसे सवाल को करना। तो रेशियो जो इसके अंदर है मैं ले रहा हूं BE को, BE लाइन को कंसिडर कर रहा हूं। तो B से E देखूंगा मैं, तो अब जो मेरा x1 और y1 है वो ये हो गए हैं, और ये जो E है इसके कोऑर्डिनेट्स x2 और y2 हो गए हैं। तो जो पहली रेशियो उसे मैं m1 मानूंगा, तो ये मेरा m1 हो गया और ये m2 हो गया। पहले इन्हें भर लेता हूं। तो m1 m2 यानी 2 प्लस वन, और यहां भी 2 प्लस वन, थोड़ा खुला खुला लिखूंगा क्योंकि इनके साथ में मुझे प्रोडक्ट भी करना है। सेकंड वाले में 2 प्लस वन और यहां भी 2 प्लस वन। अब ये m1 है, इसके साथ x2 लिखना है, तो ब्रैकेट में यहां पे मैं इसके प्रोडक्ट में लिखूंगा x2। तो x2 है मेरा 2.5, तो ये 2.5 हो गया। और यहां x1 लिखना है, x1 है मेरा 6। Y पे चलते हैं इधर, यहां y2 लिखना है तो y2 है 3, इसके प्रोडक्ट में 3। यहां y1 लिखना है तो y1 है 5। बस अब इसे सिंप्लीफाई कर देते हैं, आपका आंसर आ जाएगा। तो 2.5 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये 5 आ गया और 6 वन ज़ार सिक्स हो गया और नीचे ये दोनों मिलके 3 हो गया। आगे 3 टू ज़ार सिक्स हो गया और 5 वन ज़ार फाइव हो गया और नीचे 2 प्लस वन ये 3 हो गया। इसे और सॉल्व करते हैं आगे तो हमारा एग्जैक्ट आंसर आ जाएगा। ये 5 प्लस सिक्स इलेवन हो गया, इलेवन बाय थ्री, और यहाँ पे भी 6 प्लस फाइव ये इलेवन हो गया, इलेवन बाय थ्री। यानी ये जो Q है इसके कोऑर्डिनेट्स इलेवन बाय थ्री और इलेवन बाय थ्री आ गए हैं। तो इन्हें भी मैं अपने बिल्कुल स्टार्टिंग वाले पॉइंट में लिख लेता हूं। तो ये इलेवन बाय थ्री आ गया और ये भी इलेवन बाय थ्री आ गया। अभी इसी का जो सेकंड पार्ट है ना, वो आप इसी क्वेश्चन के अंदर देखना। मैंने शुरू में भी बताया था आपको कि इसके अंदर दो चीजें हैं, Q जो है वो बीई के ऊपर है और उनका रेशियो यहाँ दे रखा था, तो ये मैंने कर दिया है। अभी हम आर के लिए करेंगे क्वेश्चन को, तो आर के लिए हम अलग से फिगर बनाएँगे और अलग से उसका पार्ट करेंगे। क्वेश्चन पे फिर से देखिए, अब सिर्फ आर पे ध्यान दीजिए आप। Find the coordinates of point R on median C F. ये जो आर है ना, ये सी एफ मीडियन के ऊपर है और सी आर आर एफ का ratio two is to one है। बस इस पे फोकस रखना। अब आप फिगर मैंने फिर से बना लिया, अलग फ्रेश फिगर बनाई है इसको इस पार्ट के लिए। तो एबीसी ट्रायंगल है, इसके कोऑर्डिनेट्स दे रखे हैं। यहाँ पे ये आर पॉइंट है सी एफ मीडियन के ऊपर, तो पहले तो सी से एफ में एक मीडियन बनाऊँगा लाइन ए बी के ऊपर। उसके बाद यहाँ पर रेशियो पे ध्यान दूँगा तो सी से आर, सी से आर दो पार्ट हैं और आर से एफ एक पार्ट है। ये मैंने यहाँ पे रेशियो भर ली है। अब बिल्कुल एग्जैक्टली, क्योंकि मुझे आर के कोऑर्डिनेट्स निकालने हैं तो मुझे एंड पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट्स पता होने चाहिए। सी के तो यहाँ पता है लेकिन एफ के पता नहीं है, तो एफ के कोऑर्डिनेट्स मेरे निकल जाएँगे मिड पॉइंट का फॉर्मूला लगा के, क्योंकि सी एफ एक मीडियन है, मीडियन ये ए बी के ऊपर पड़ रहा है, तो ए बी का मिड पॉइंट हो गया है एफ। सेम टू सेम जो पिछले वाले में किया है वही करना है। तो पहले एफ के कोऑर्डिनेट्स निकाल लेते हैं। कोऑर्डिनेट्स ऑफ एफ, तो ये हो जाएगा mid point of A B. Mid point का फॉर्मूला लिख लेते हैं फिर से, x one x two upon में टू और y one y two upon में टू। अब क्योंकि मैं ए बी को ले रहा हूं तो यहां पे ए हो गया मेरा एक्स वन और वाई वन, और ये जो बी वाले हैं ये हो गए हैं एक्स टू और वाई टू। अब इसके हिसाब से मैं भरूंगा तो फोर प्लस सिक्स, तो four plus six by two. Y पे चलते हैं, two plus five, two plus five by two. Further इसे सॉल्व करते हैं तो ये वैल्यू आ जाएगी सिक्स और फोर टेन हो गया, टेन को मैं टू से डिवाइड कर दूँगा तो फाइव आ गया। यहाँ पे फाइव और टू सेवन हो गया और सेवन को मैं टू से डिवाइड कर दूँ तो ये थ्री पॉइंट फाइव आ गया। चलिए मुझे इसके कोऑर्डिनेट्स पता चल गए हैं, एफ के मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फाइव और थ्री पॉइंट फाइव। तो आधा काम तो मेरा हो गया है। अब जिस लाइन पे मेरा ये आर आ रहा है उसके दोनों एंड पॉइंट्स के मुझे कोऑर्डिनेट्स पता है और उसकी जो रेशियो है वो भी पता है। तो अब यहाँ पे सेक्शन फॉर्मूला लगा देंगे तो कोऑर्डिनेट्स ऑफ आर निकलेंगे। अब coordinates of R, section formula मैं फिर से लिख देता हूं एक बार, उससे देख देख के वैल्यू भरना आसान हो जाता है। तो M one plus M two और यहाँ पे M one plus M two, ये मेरा x के लिए है और यहाँ पे M one plus M two और M one plus M two, ये थोड़ी जगह कम पड़ गई है तो ये ऐसे ले लेते हैं। ये मेरा सेक्शन फॉर्मूला है। अब m1 के साथ मैंने पीछे भी बताया आपको x2 ले लेते हैं और m2 के साथ में x1 लेते हैं। Y वाले पे चलते हैं तो m1 के साथ में x2 लेना है और m2 के साथ में, सॉरी ये y के लिए ना, तो यहाँ y2 लेना है और यहाँ पे लेना है y1 और वैल्यू पुट करते हैं। पहले तो मैं रेशियोज को ही लिख लेता हूँ, m1 और m2। देखिए मैं यहाँ से CF ले रहा हूँ, मैं ऐसे चल रहा हूँ CF, तो C वाले जो है ना ये हो गए हैं इस बार मेरे x1 और y1, और F के जो हो गए हैं ये हो जाएंगे x2 और y2। इस सेक्शन फॉर्मूला के लिए इन्हें आप भूल जाइए, अब इसका काम खत्म हो गया। तो m1 और m2, जब मैं इधर से ऐसे चल रहा हूं तो ये मेरी m1 हो गई है और ये 1 हो गया मेरा m2, तो 2 प्लस वन, टू प्लस वन और यहां भी two plus one comma y के, y axis के लिए टू प्लस वन और यहां भी टू प्लस वन। अब यहां पे भरना है मेरे को x2, तो x2 है 5, तो यहां 5 लिखा जाएगा 2 के साथ में प्रोडक्ट में, और यहां x1 भरना है तो x1 है 1, यहां पे 1 भरना है। Y पे चलते हैं, यहां पे भरना है y2, तो y2 है 3.5, तो इसके प्रोडक्ट में मैं लिखूंगा 3.5, और यहां y1 है, y1 है यहां पर 4, तो इसके प्रोडक्ट में मुझे 4 लिखना है। आगे सॉल्व कर देते हैं इसको, तो फाइव टू ज़ार टेन हो गया, प्लस वन वन ज़ार वन हो गया और नीचे आ गया है थ्री। थ्री पॉइंट फाइव को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन हो गया और वन फोर ज़ार फोर हो गया और नीचे आ गया है थ्री। इसको सॉल्व कर देते हैं आगे, ये इलेवन बाय थ्री हो गया और यहाँ भी इलेवन बाय थ्री हो गया है। तो ये कोऑर्डिनेट्स ऑफ आर हो गए हैं। इसके बाद क्वेश्चन जो नंबर जो इसका पार्ट फोर है उस पर आप ध्यान दीजिए। आर के कोऑर्डिनेट्स भी मैंने निकाल दिए ना, तो आर के कोऑर्डिनेट्स में लिख देते हैं यहाँ पे eleven by three, eleven by three. अब फोर्थ पार्ट देख लीजिए, What do you observe, आप क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं? देखिए जब मैंने सी से यहाँ पे मीडियन डाला था तो भी यहाँ पे पी के साथ यहाँ क्यू आया था, और जब यहाँ से मीडियन डाला था तो यहाँ पे कोई पॉइंट आर आया था। तो पी क्यू आर इन तीनों के कोऑर्डिनेट सेम आ गए हैं। अभी आपको इसको लिखना कैसे है? We observe that the points P Q R coincide. हमने देखा कि P Q R points coincide हो रहे हैं, यानी एक ही पॉइंट पे आ रहे हैं। That is the medians of AD, BE and CF are concurrent at the point 11 3 11 3. यानी जो मीडियंस है ना, ए से, बी से और सी से जो तीनों मीडियन बनाए गए हैं ना, वो एग्जैक्ट एक ही पॉइंट पे आ रहे हैं। तो this point is known as the centroid of the triangle. और ये जो पॉइंट होता है ना, ये ट्राइंगल का सेंट्रॉइड होता है। तो ये हमने यहाँ पे ऑब्जर्व किया। इसका फिफ्थ पार्ट भी है, लेकिन उसे मैं अलग से नेक्स्ट वीडियो में आपको समझाऊंगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।